हेलो कोई सब्सक्राइब के अंदर आने वाले कुछ जबरदस्त 5G स्मार्टफ़न के बारे में इस प्रैस चांग ना जो की इस टाइम के बेस्ट एंड वेलू फॉर मानी स्मार्टफ़न है उसी स्मार्टफ़न को मैंने चुना है काफी ज्यादा रिचार चन रिव्यूस च्छेजर इमेज का बड़ा बैटरी फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट पावरफूल प्रोसेसर अच्छा केमरा अच्छा डिस्प्ले मतलब कि सब कुछ आपको एकदम बेस्ट लेवल का मिल जाएगा स्मार्टफ़न को प्राइज यो हजार से दौज़र रुपे अपड़ लोग इस बात का घ्यान रखना स्मार्टफ़न का जो रेंकिंग उनके पर्फॉमेंस के हिसाब से बाट इससे आप एकदम मत सब्सक्राइब करते हो चलिए विश्टिंग एंट टाइम और आप विडियो को लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब करके बाल आकन को और प् सब्सक्राइब तो बनता है और अगर आपका कोई भी डाउट है तो आप कोमेंट सेक्षन बेजक मुझसे पूछ सकते हूं मैं आपका जो डाउट है कलर कर दोंगा अब बात कर लेते हैं स्मार्टफ़न के बारे में तो जो हमारे लिस्ट में फिक्ते नमबर में रेंकर तो पोको की दव से पोको एमपब 5G यह स्मार्टफुन प्राइस के कोडिंग काफी इस जाते हैं तो आप जल्दी बात कर लेते हैं इसके फीचर के बारे में यह स्मार्टफोन फटीट रोड का स्पेसदीट में स्मार्टफोन ओं सीडोलुज सेडोल developmental रेंग सेह来 खाता है अब बात कर लेते हैं इसके डिस्प्ले डिपार्टमेंट के बार में तो इसमें लगाए 6.518 का फूल एचेडी प्लस IPS अल्जर डिस्प्ले नाइंटी हट के साल और टू-फोर्टी हट का टाथ सेंप्लिंग रेड़ भी है 500-neight का peak brightness देखने को मिलता है और overall डिस्प्लेश का decent टाइप का है याँ पर आपको इसके वेक में 50- 와 पिक्सल प्लस टू- Sophia पिक्सल का dual camera का सट अफ देखने को मिलता है और इसके front में लगा 8 Myा पिक्सल का self e camera काईस से से बेक एंड फ्रॉंट दोनों केमरे से आप 10 टिक विडियो 30 प्रेस्ट प्रेस्व रिकॉट कर सकते हो उबर्वल केमरे परफॉरंस एबरेज लेवल का है देल आइट में अच्छा परफॉर्म करता है बट लो लाइट में अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाता इसमें लगा है मीडे टेक डेमिस्टी 700 का 5G चिपसेट और जो इसका अंतुतू स्क्रों तीन लाग पाचाशार के करी में गेमिंग परफोर्मेंस ठीक ठाक रहेगा नहीं ज्यादा हाई लेवल करेगा नहीं ज्यादा लो लेवल करेगा यह जो स्मार्टफोन टूटल साथ 5G बेंड को सपोर्ट करता है अब बात कर लेते हैं इसके प्राइजिंग के बारे में तो इसके चार चौसट का जो प्राइज जो दस जार 999 रुपय यानी की 11,000 रुपय हजार का बैंक डिस्कॉर्ट मिल जगा देन इफेक्टिवल इसके स्मार्टफोन की तरफ चाह सकते हो बड़े में तो जल्दी से बात कर लेते हैं इसके पीचाइज के बारे में तो ट्रिपल कार्ट्स रोड के स्पेस देखने को मिलता है स्मार्टफोन आपको एक मेंडूर्ड अप्डेट्स देखने को मिलता है एक सो असी हट का टाथ सेम्टिंग रेड भी है 500 निट्स का पिक ब्रेटेंस देखने को मिलता है ओबरॉल प्राइज के अकुडिंग डिस्पले अच्छा है यहाँ पर आपको इसके बेक में 50 में पिक्सल प्लस ए लेंस का डूल केमरे का सेट अप देखने को मिलता है अच्छी बात यह कि इसके बेक वाले केमरे से आप टूके विडियो 30 पेस पर रिकॉर्ड कर सकते हो सबसे अच्छी बात है कि इसमें लगाए मिडियाटेक डिमस्टी 810 यू का 5G चिपसेट और जो सकान्तू तो स्कूर 3,30,000 के करिमें है परफॉर्मेंस इसमें आपको प्राइट के कोडिंग काफी अच्छा मिल जाता है अगर आपको बेस्ट गेमिंग सेंट्रिक 5G स्मार्टफोन की बाराज़ार के अंदर देन डेफिनेटल आप इस स्मार्टफोन की तरफ चा सकते हो यह जो स्मार्टफोन टोटल 125G मेंट को सपोर्ट करता मतलब की 5G को लेकर आपको फ्यूचर हो सिक्यूर हो जाएगा अब बात कर लेते हैं इसके प्राइचिंग के बाहर में तो इसके 4,46 का तुपए जो 11,499 रुपे यानि के 11,500 रुपे 1500 का बेंग डिसकांट में मिल जाएगा देन एफेक्टिव लिसके 4,46 टलो जो भिरेंट है वो आपको 11,000 के अंदर देखने को मिलेगा सबसे अच्छी बात है कि यह जो स्मार्टफ़न आउटो डॉक्स देखने को मिलेंगे और थ्री यह तक सिक्यूर्टी पैच अपडेट देखने को मिलेंगे सब्सक्राइब को चार्ज करें अठार वाट का इंबोक्स आजर भी है सिक्स पॉंट फाइटेंज का फूल एच्टी प्लस आईप्यस लसे डिस्प्ले देखने को मिलता है और वन इटी हट का टॉट सेंप्लिंग रेड़ भी है 500 निट्स का पीक ब्रेंड देखने को मिलता और प्राइस के जृटिंग डिसप्ले इसका डीजन टइपका है यहांप कु हैं यहांपे और आपको इसके रफ्टी माज पीक्सल प्लस टूक्प पिक्सल का डूञ देखने को मिलता है और इसके फ्रॉंट में लगा है नाइट के बार में तो इसके 4103 का प्रहें जो बाराजार 999 रुपए यानि की 13000 रुपए 1500 का बैंक डिस्कॉंड मिल जागा देने फ्रेक्टिव लिसके 4103 वह जो परेंट आपको बाराजार के अंदर देखने को मिलेगा एंद 12000 के अंदर अगर आपको एक complete package जो लेक अच्छा 5G स्मार्टफोन चीए देन डेपनेटली आप इस स्मार्टफोन की तरफ चाह सकते हो विडियों में थोरो से और अगबर तो आप बात कर लेते हैं दूसरे नमर वाले स्मार्टफोन के बारे अगर आपको एक best and all-rounder true 5G स्मार्टफोन चीए देफनेटली आप इस स्मार्टफोन की तरफ चाह सकते हो प्राइस के गोडिंग काफी तगड़े तगड़े फीचर्स देखने को मिल जाते हैं अब जल्दी से बात कर लेते हैं इसके फीचर्स के बारे में यह जो स्मार्टफोन IP53 साटिफाइड है ट्रिबल कार्ट शलोड का स्पेस देखने को मिलता है मतलब इसमें आप दो सिम प्लस एक मेमरी कार्ट लगा सकते हो दो लिष्टे स्पीकर देखने को मिलता है फोन का लगेने के लिए साट और लॉक है और यह स्मार्टफोन आउटोड़क 713 के साथ आता है गाईस इसमें एक मेजर एंडोड अपडेट्स देखने को मिलेगा एंड टू यहस तक सेकुर्टी पैच अपडेट देखने को मिलेगा 6000 इमेज का बड़ा बैटर ने इसको चार्ज करने के लिए अठारा वाट का इन्बोक्स चार्जर भी है गाईस चार्जिंग थोड़ असल होगा बट डेटर से दो दिन का बैटर वेकप इससे आपको अराम से मिल जाएगा 6.7 18 इंच का फूल HD प्लस IPSL से डिस्प्ले दिस्प्ले दिया है 162 के रिफेसिट के साथ और 246 का टाथ सेंप्लिंग रेट भी है यहां पर आपको इसके प्रॉंट में लगाए 8 में पिक्सल का सेलफी केमरा का इसके ब्रेक और दोनों केमरे से आप 2K वीडियो 30 प्रिकॉड कर सकते हो इसका डिसान टैप का है मतलब कि ठिक ठाक कैमरा प्रॉमेंस है इसमें लगा मीडिये टेक डेमेश्टी 6020 का 5G चिपसेट और जो उसका अंतुत उसकरो तीन लाग सत्तर अजर के गरिब में है ओवरल इससे आप low to medium सेटिंग पर अच्छे से गेम प्ले कर पाऊगे एंड डे टू ले लाइप में कोई आपको इससू देखने को नहीं मिलेगा सबसे अची बात है कि यह जो स्मार्टफोन टूटल 14 5G वेंड को सपोर्ट करता है मतलब कि 5G के लिकर आपका जो फ्यूचर हो सिक्यूर हो जाएगा अब बात कर लेते हैं इसके प्राइजिंग के बारे में तो इसके 4100 है इसका जो प्राइज हो 12492 रुपे यानि की 12500 रुपे एंड 8100 है इसका जो प्राइज हो 13492 रुपे यानि की 13500 रुपे है देफेनेटल आप इस स्मार्टफोन की तरफ चाह सकते हो प्राइज के कोडिंग इसमें आपको काफी तकड़े तकड़े फीचर्स देखने को भीज जाते हैं वीड़ों थो रहाग बड़ तो आप बात कर लेते हैं पहले नमबर ओले स्मार्टफोन के बारे में तो जो हमाल स्मार्टफोन आपको 12000 के अंदर देखने को मिलेगा तो जल्दी से बात कर लेते हैं इसके फीचर्स के बारे में तो सिंगल में स्पीकर है ट्रिपल कार्ट स्रोड के स्पेश देखने को मिलता है मतलब इसमें आप दो सीम प्लस एक मेमरी कार्ट लगा सकते हो फोन कॉन स्मार्टफोन आपको एडप्टर नहीं मिलेगा बस केवल मिलेगा एडप्टर के लिए आपको एक्स्टार पैसे देखे एडप्टर खरीदना पड़ेगा अब बात करें इसके डिस्प्ले डिपार्टमेंट के बारे में तो इसमें लगा 6.6 इंस का फुल HD प्लस PLS और 180 याड का टाच सेंप्लिंग रेड़ भी है 550 निट्स का फीक ब्राइडनेस देखने को मिलता है ओबरॉल प्राइस के कुणिंग डिस्प्ले डिस्प्ले डिस्टन टाइप का मिलता है कलर्स काफी अच्छे दिखने को मिलते हैं यहां पर आपको इसके वेक में 50 मेया फि परफॉर्मेंस भी काफी अच्छा मिल जाएगा अराम से आप गेमिंग भी कर सकते हो और नॉर्मल यूस में कोई भी सुनने होगा सबसे अच्छी बात है कि यह जो स्मार्टफॉन टोटल तीरा फाइब जी बेंड को सपोर्ट करता है मतलब कि फाइब जी को लेकर आपका जो फ्यूचर हो जाएगा अब बात कर लेते हैं इसके प्राइजिंग के भार में तो इसके चार एक सोट हैस को प्राइज चौदा जार चार सो निननान बेर रुपए यानि के साड़े चौदा जार रुपए 2000 के इसके बेंक के डेविटा क्रेट कार्ट पर देन एफेक्टिव लिसके चार एक सोट हैसोला जो भेरेंट हो आपको 12500 में देखने को मिलेगा तो गाइस अगर आपको एक नोन चैनिस ट्रूप 5G स्मार्टफोन चाहिए जो की सैंसम के तरफ से हो देन डफनेटली आप इ लाइकन को अलपर प्रेस करदों गाइस विडियो नाने बहुत ज्यादा मैंत लगता तो एक लाइक और एक सिस्क्रेप तो बनता है और अगर आपका कोई वीडिया उट है तो आप कोमेंट सकते हैं बेजक मुझे पूच सकते हूं मैं आपको जोड़ा उठेक्लियर कर दू